हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने YouTube channel O2ndigital education पर। मैं संदीप नागर और आज मैं लेकर के आया हूं आपके लिए CLass 12th जो आपका चैप्टर है करंट इलेक्ट्रिसिटी, उसका एक टॉपिक है बच्चों Kirchhoff's Law. तो आज हम Kirchhoff's Law के बारे में डिस्कस करेंगे, Kirchhoff's Law है क्या, ठीक है। तो चलते हैं, करते हैं शुरू। Kirchhoff's Law, Kirchhoff's Law. तो बेसिकली बच्चों ये Kirchhoff's Law है क्या? अगर हम Kirchhoff's Law की बात करते हैं तो <clears throat> Kirchhoff's Law हमारे जो कॉम्प्लिकेटेड सर्किट होते हैं उन सर्किटों में इलेक्ट्रिक करंट और वोल्टेज निकालने के लिए किरचॉफ्स ने हमें दो लॉ प्रोवाइड कराए। तो किरचॉफ्स ने वो दो लॉ क्या दिए थे जिनकी हेल्प से हम कॉम्प्लिकेटेड सर्किट में क्या निकाल सकते हैं, इलेक्ट्रिक करंट और वोल्टेज कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम फर्स्ट लॉ की बात करते हैं तो जो किरचॉफ का फर्स्ट लॉ है, फर्स्ट लॉ, इस फर्स्ट लॉ को हम जंक्शन लॉ भी बोलते हैं। क्या कहते हैं जी? जंक्शन लॉ या जंक्शन रूल। जो किरचॉफ्स का फर्स्ट रूल है वो क्या है हमारा? जंक्शन रूल। क्या है जी? Junction rule. अब ये जंक्शन रूल क्या बताता है? According to Kirchhoff's first law ये हमें बताता है कि किसी भी जंक्शन पॉइंट पर जो सम ऑफ इलेक्ट्रिक करंट्स है वो क्या होता है? जीरो होता है। अगर एक जंक्शन पॉइंट है और उस जंक्शन पॉइंट पर अगर आप टोटल इलेक्ट्रिक करंट कैलकुलेट करना चाह रहे हैं, सम ऑफ इलेक्ट्रिक करंट्स आप निकालना चाह रहे हैं, तो उसका समेशन क्या होगा? वो होगा जीरो। क्या होगा जी? जीरो। आप इसे थोड़ा ऐसा भी देख सकते हैं कि इस टाइप से अगर हम ये माने कि कोई जंक्शन पॉइंट है, अब एक रेजिस्टेंस, अब हमारा जो करंट इसमें फ्लो हो रहा है, ठीक है, ये रेजिस्टेंस वगैरह है, मान के चलो यहाँ ये आपका एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, एक रेजिस्टेंस यहाँ पर है, ये एक ये रेजिस्टेंस है, एक ये आपका रेजिस्टेंस है, ठीक है। अब करना क्या है, जंक्शन है हमारा ओ। अगर हम ये माने कि इस वाले रेजिस्टेंस में फ्लो होने वाला करंट क्या है, I one है, इधर इसमें करंट I to है, ये हमारा करंट क्या है I three, और इधर अगर हम माने कि करंट क्या है आई फोर है, तो समेशन आई जब जीरो के इक्वल है तो क्या होगा, I one.
प्लस जब I two plus I three, अब I three होगा हमारा माइनस का, क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक और, एक लॉ यहाँ पे काम करता है कि जंक्शन की ओर आने वाली इलेक्ट्रिक करंट का साइन हम लेते हैं पॉजिटिव और जंक्शन से दूर जाने वाली करंट का साइन हम लेते हैं नेगेटिव। तो आप ये देखें कि I three जो करंट है वो जंक्शन से दूर जा रही है आपकी, ये माइनस के आई फोर, तो इज इक्वल टू ज़ीरो। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो कि I one plus I two is equal to I three plus I four. तो आप इसे दो तरीका से डिफाइन कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे देखें जंक्शन रूल में, जंक्शन रूल हमें बताता है कि किसी भी जंक्शन पॉइंट पर जो टोटल इलेक्ट्रिक सम है, sum of total electric current always will be zero. क्या होगा वो? जीरो होगा। या फिर आप ये भी कह सकते हो कि किसी जंक्शन की ओर आने वाले इलेक्ट्रिक करंट का सम हमेशा जंक्शन को छोड़ करके जो जाने वाली इलेक्ट्रिक करंट है, यानी entering towards the junction, sum of electric current entering towards the junction always equal to leaving, leaving the junction, यानी जंक्शन के ओर आने वाली इलेक्ट्रिक करंट्स का सम हमेशा इक्वल होगा जंक्शन से दूर जाने वाली, यानी जो जंक्शन को छोड़ के जा रही है इलेक्ट्रिक करंट उनके सम के इक्वल। तो ये आ गया हमारा जंक्शन रूल। कई बार इसमें बच्चों एक एमसीक्यू क्वेश्चन आ जाता है कि ये जो जंक्शन रूल है ये किस फिजिकल क्वांटिटी के कंजर्वेशन पर बेस्ड है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो समेशन आई आपका जीरो है, तो समेशन आई को आप क्या लिख सकते हैं, D Q over D T, यानी D Q over D T क्या हो गया आपका जीरो। जब summation I is equal to आपका जीरो है तो आप इसे ये भी लिख सकते हो D Q over D T is equal to zero. और ये कंडीशन कब होगी, जब आपका क्यू क्या हो, कांस्टेंट हो। क्या हो जी, कांस्टेंट हो। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि जो किरचॉफ्स का फर्स्ट रूल है या किरचॉफ्स का ये जो जंक्शन रूल है ये इलेक्ट्रिक चार्ज कंजर्वेशन पर बेस्ड है। तो अगर क्वेश्चन आता है कि कौन सी फिजिकल क्वांटिटी पर बेस्ड है, तो ये आपका इलेक्ट्रिक चार्ज, इलेक्ट्रिक चार्ज के कंजर्वेशन पर बेस्ड है जंक्शन रूल या फिर किरचॉफ का फर्स्ट रूल। अब अगर हम सेकंड रूल की बात करते हैं, सेकंड रूल क्या है, ये सेकंड लॉ क्या है जी आपका किरचॉफ का, किरचॉफ का सेकंड लॉ है, इसको हम कहते हैं वोल्टेज लॉ या फिर लूप रूल। क्या कहते हैं, लूप रूल।
क्या है जी? लूप रूल। अब ये लूप रूल क्या कहता है? जैसे हमारे फर्स्ट लॉ में क्या था कि किसी जंक्शन पॉइंट पर सम ऑफ इलेक्ट्रिक करंट क्या था, जीरो था। ऐसी अगर हम ये सेकंड लॉ की बात करते हैं तो ये क्या, एक क्लोज लूप के लिए कि अगर हमारे पास कोई क्लोज लूप है तो उसके लिए जो आपका टोटल नेट इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है या फिर मैं कहूँ कि जो नेट वोल्टेज है वो क्या होगा, जीरो होगा। क्या होगा जी? जीरो। उन सबका जो सम है यानी summation, a, V is equal to क्या होगा, जीरो। अब अगर आप वी की वैल्यू पुट करो E माइनस आई आर, ठीक है, तो आपका समेशन E इक्वल होगा समेशन आई आर के। तो आप ये भी कह सकते हो कि अगर आपके पास कोई क्लोज लूप है तो उस क्लोज लूप से जो आपका लिंक टोटल इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स होगा, यानी कि जितने भी सेल्स उस लूप में जुड़ रहे होंगे उन सभी का जो सम है वो इक्वल होगा product of electric current and corresponding resistance. उस लूप में जितने भी रेजिस्टेंस हैं उनमें जो कॉरस्पॉन्डिंग करंट फ्लो हो रही है उन सभी के प्रोडक्ट्स के सम के इक्वल होगा। तो इसको हम कहते हैं लूप रूल। अब इसके लिए अगर हम एक डायग्राम बना करके चलें कि भाई इस टाइप से ये हमारे पास क्या है, एक रेजिस्टेंस है, यहाँ एक बैटरी अगर हम लें, सेल सॉरी कि एक सेल है, और इस रेजिस्टेंस की वैल्यू अगर हम लें आर वन, अब यहाँ पे एक दूसरा रेजिस्टेंस हमने लिया आर टू, और एक दूसरा सेल आपका जुड़ रहा है ये। इस सेल के लिए हम लेते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स ई वन, इसके लिए लिया हमने ई टू। यहाँ एक थर्ड रेजिस्टेंस अगर हम ले लें आर थ्री, ये जी, ठीक है, आर वन ये रेजिस्टेंस हमारा, आर टू ये रेजिस्टेंस हमारा, आर थ्री। यहाँ से हमने माना कि करंट निकल रही है आई टू और ये करंट हमने माना आई वन, तो यहाँ से I one current गया, तो इस सर्किट में जो करंट फ्लो होगी वो हो जाएगा I one plus I two. इधर की तरफ आएगा तो आपका आई टू हो जाएगा फिर से, और नीचे की तरफ जाएगा तो आपका I one हो जाएगा। तो अगर हम एक क्लोज सर्किट लेकर के चलें, जिसमें अगर हम ये मान लें कि ये ए है, बी, सी, डी, इसको मान लो पॉइंट ई और इसको मान लो पॉइंट एफ, तो यहाँ पे आपके दो क्लोज लूप बन गए हैं। अब बेसिकली जब इनको हम सॉल्व करते हैं तो हम या तो क्लॉकवाइज चलेंगे या फिर हम एंटी क्लॉकवाइज। तो इसको लिया हमने कि फर्स्ट लूप है, और ये सेकंड लूप, और हम चल रहे हैं इसमें क्लॉकवाइज, क्योंकि इनको जब हम सॉल्व करते हैं किरचॉफ लॉ में तो ये चीज़ हम याद रखते हैं कि या तो हम क्लॉकवाइज लेकर के चलेंगे बच्चों या फिर सर्किट को हम एंटी क्लॉकवाइज लेकर के चलेंगे, ठीक है। तो जनरली अब अगर हम यहाँ पे ये किरचॉफ का ये जो सेकंड लॉ है जिसको हम लूप रूल कहते हैं, अगर हम यहाँ अप्लाई करें तो सबसे पहले हम फर्स्ट लूप के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो for close loop, close loop कौन सा जी आपका, फर्स्ट। अगर हम फर्स्ट क्लोज लूप की मैं बात करूं और यहाँ पे अगर मैं ये लॉ में अगर अप्लाई करता हूं तो क्या आएगा आपका, जनरली अगर आप देखते हैं कि भाई, अ, यहाँ रेजिस्टेंस कितना है आर वन, इसमें करंट कितनी फ्लो हो रही है I one, तो ये समेशन I R यानी कि I one are one. अब जब आप इसमें ऐसे लूप में जाएंगे, ये लूप है आपका, तो अब आप अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं क्योंकि हम जा तो ऐसे रहे हैं क्लॉकवाइज लेकिन करंट आ रही है हमारे अपोजिट, तो minus I two R two और इज इक्वल टू, क्योंकि ये प्लस से प्लस कनेक्ट है तो यहाँ पे क्या होगा E one minus E two. ये आ गया जी आपका फर्स्ट इक्वेशन, आप इसे बना करके छोड़ सकते हैं फर्स्ट लूप के लिए, ठीक है। तो फर्स्ट लूप के लिए क्या होगा, ये आपकी इक्वेशन आप इसे फर्स्ट बना करके छोड़ सकते हैं, ठीक है। ये इस वाले लूप के लिए है। अगर ये E1 का नेगेटिव टर्मिनल E2 के पॉजिटिव के साथ कनेक्ट होता तो प्यारे बच्चों ये हम क्या लेते, प्लस का लेते हैं। जनरली आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि अगर हम ऐसे निकल करके जा रहे हैं तो, अ, प्लस से नेगेटिव पे आए, E1 अब माइनस क्यों लिया, क्योंकि आपका ये डायरेक्शन अपोजिट जा रही है। उस बिहाफ पे भी आप इसे लिख सकते हैं, या सिंपल आप याद रखें कि अगर सेल के पॉजिटिव पॉजिटिव टर्मिनल्स एक साथ कनेक्ट है तो वो क्या होगा, माइनस होगा। अब ऐसी अगर हम इसे लगाते हैं for loop, for close loop two, अगर सेकंड लूप की बात करें, यहां से हम चलें अगर, तो यहां पे क्या होगा कि भाई ये I two R two plus, क्योंकि क्लॉकवाइज ही चल रहे हैं, आर थ्री में कितनी करंट फ्लो हो रही है, I one plus I two R three, और इस लूप में आपका सेल क्या है, सिर्फ और सिर्फ ई टू है। ये आ गया जी। अब आप ज्यादा क्या कर सकते हैं, I three की मल्टीप्लाई कर लीजिए अंदर, तो I two R two plus I one R three plus I two R three is equal to E two. तो यहाँ पे अगर हम क्या काम करें, I one को पहले मैं रखूं तो I one R three plus आप क्या काम करेंगे, आई टू कॉमन ले लेंगे, R two plus R three.
और is equal to E two. ये आप इक्वेशन नंबर सेकेंड। अब आप ये दोनों इक्वेशन सॉल्व करके जब ये न्यूमेरिकल की फॉर्म में आएगा तो आप यहाँ से करंट और वोल्टेज कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अगर इसमें आता है कि हमारा जो सेकंड लॉ है किरचॉफ्स का, ये किस फिजिकल, फिजिकल क्वांटिटी के कंजर्वेशन पर बेस्ड है, <coughs> तो प्यारे बच्चों जैसे आपका फर्स्ट लॉ जो था जिसे हम जंक्शन रूल के नाम से भी जानते हैं, वो इलेक्ट्रिक चार्ज कंजर्वेशन पर बेस्ड था। ऐसी यहाँ पे जो सेकंड लॉ है जिसको हम क्या कहते हैं, लूप रूल बोलते हैं, ये एनर्जी कंजर्वेशन पर बेस्ड है। किस पर बेस्ड है जी? एनर्जी कंजर्वेशन पर, ठीक है। तो बेसिकली ये हमारा है, बस जनरली इसमें क्या रखना है कि जब आप क्लोज लेकर ये लूप जो आप लेकर के चलेंगे तो सभी लूपों को आप एक ही डायरेक्शन में लेंगे, या तो आप क्लॉकवाइज लेंगे या फिर आप एंटी क्लॉकवाइज लेंगे, ठीक है। बस इतना याद रखना है इसमें। और अगर सेल्स हैं आपके पॉजिटिव पॉजिटिव टर्मिनल्स आते हैं तो वो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा जनरली, और इसमें कुछ है नहीं, ठीक है। तो याद रखना है सिंपली कि वहां पे समेशन आई जीरो था, सेकंड लॉ में आपका समेशन वी जीरो है। तो इसी Kirchhoff's Law की हेल्प से हम काफ़ी जो क्रिटिकल, अ, हमारे जो सर्किट्स होते हैं उनमें हम इलेक्ट्रिक करंट और वोल्टेज कैलकुलेट कर लेते हैं। तो उम्मीद करता हूं बच्चों ये Kirchhoff's Law आपको समझ में आए होंगे। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हमारा एक टॉपिक होगा व्हीटस्टोन ब्रिज, तो व्हीटस्टोन ब्रिज को हम पढ़ेंगे, ठीक है। तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद।